बिग बॉस की सत्रहवे सीजन की ग्रेंट प्रीमे के साथ शुरुआत हो चुकी है। बिग बॉस के इस सीजन में अलग-अलग फिल से सत्रह कंटेस्टन पहुँचे है। खास बात ये है कि इस बार बिग बॉस का सत्रहवा सीजन दिल, दिमाग और दम की थीम पर बेस्ट है। और इसी के आधार पर बिग बॉस हाॉस को भी तीन हिस्सों में बाता गया है मौहला एक, मौहला दो और मौहला तीन। बिग बॉस की लेटस्ट एपिसोड में इन तीन हिस्सों में जाने को लेकर घरवालों के बीच काफी गहमा गहमी देखी जाती है। बिग बॉस की आवाज आती है और वे अंकिता से पूछते हैं कि घर कैसा लगा। बिग बॉस की लेटस्ट एपिसों में अच्छा परफॉर्म करेंगे और वे कंटेस्टन्ट उनके ये ना के बराबर होंगे जो शो में यूगदान नहीं देंगे। बिग बॉस के नए मॉनिंग एंथम को सुनने के बाद घरवाले काफी एकसाइटर नजर आए। गाने पर सभी घरवालों ने मिलकर डांस किया। इसके बाद बिग बॉस सना रईस खान को कंटेस्टन रूम में बुलाते हैं। बिग बॉस सना को इंस्ट्रक्ट करते हैं कि ब्रेन रूम में रहने वाले घरवाले ड्यूटीज अलोट करेंगे। बिग बॉस स्ट्रक की सदस्यों को दो मिनित के बीतर अपनी कमरे और बिस्तर बदलने की चॉइस देते हैं। इसके बाद सभी घरवाले अपने पसंदीदा कमरे की ओर दोड़ पड़ते हैं। इस दोरान बिस्तर और कमरा बदलते समय सुनिया और अभिशेक के बीच तीखी जड़क हो जाती है। दोनों ने एक दूसरे को जम कर गालिया दी। अभिशेक का जगडालू स्वभाव घरवालों को पसंद नहीं आया। इसकी बाद बिग बॉस विक्की को डार्ट भी लगाते हैं। इसी की साथ बिग बॉस सत्रा का पहला एप्सोड खत्म हो जाता है।